स्वागत है दोस्तों आपको आपका बुग्यालों की दुनिया में हो हम है एक दम हाय माउंटेन के दुनिया से आपका बने रहे वीदियो के लास्त तक आपको बहुत ज्यादा मज़ा आने वाला है दोस्तों यह है बोड़ा बात और यहां पर बक्रिया आने रहें है इससे पहले नहीं पूरा का पूरा है निटा बुग्याल पूरा जहां तक नजर जा रहे हैं अधा ही दिखा इससे भी आगे तक है यह बहुत आगे तक अभी हम जाके दिखाएंगा आपको नामें असनार तक तो तब जाके वहां से दिखाएंगे फिलहाल अभी हम जहां पर हैं यह है गोड़ाबाद तो दोस्तों एक बार फिर से ना हम कैम्प में आ चुके हैं पाने अगरा लेके और यह रहा हमारा कैम्प और हमारे जो यह पंचो अगरा है ना यह भीग चुके हैं तो इसलिए हमने इनको लगा दिया है थोड़ा सा सुखाने के लिए बरतनगरा भी उसी तरह के हैं भाई और हमारे पास चार के बचा है व्यूटेन तो देखते हैं कितना और ठीकता है यह जब तक यह पूरे खतम नहीं हो जाते तो दोस्तों तब तक नहां हम यहीं पाइडव कह भी नहीं सकते कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि यहां पर ना बादल हर पांच मिनट में भाई ऐसा घेर दे रहा है तो पता ही नहीं चल रहा है कहां से खुल रहा है कहां से बंद हो रहा है थोड़े देर पहले तक बहुत बढ़िया मौसम हो रखा था बालिया करके खुला था तो अब ना फिर से बंद हो चुका है पूरा-का-पूरा और मैं चार्जिंग के लिए लगाया था थोड़ा सा तो देख से PLAY मैं चार्जिंग कितना कर पाता है ये वाला क्योंकि धूप तो जिए थोड़ी सी रहत मिल रहे है कि चार्जिंग और गरा का लिए तो बहुत लम्मे दिन तक हम कि बिना चार्जिंग रहनी सकते हैं क्योंकि चार्जिंग की फ्यसलेटिव बहुत जरूरी है यहां पर तभी जाकर हम ब्लोग और शूट करपाएंगे तो छला थोड़ा सा उपर तक जाते हैं ताकि ना वहाँ पर वियाई के नेटवर्क ढोड़ते हैं दोस्तों एक ब्लॉग ना मेरा 84% तीन दिन से है भाई 84% पर याटका पड़ा है क्योंकि यहाँ पर उतने नेटवर्क है नहीं तो नेटवर्क ना होने के वज़े से ना वह उतने पर ही आटका तो फिर एक ब्लॉग जो स्टार्टिंग है तो उसकी कर सके हम पर ना बहुत बुरा हाल है भाई यहाँ पर नेटवर्क की कही दिनों से आज लगभगना मेरे यूटूब पर हो चुके हैं भाई 15 से 20 दिन जिसमें के मैंने कोई ब्लॉग अप्लोड नहीं कर रखा है तो ऐस से मैं कोसिस करते हैं कि एक ब्लॉग भी अप्लोड हो जाता तो थोड़ा सा मजा आ जाता दोस्तों परना बहुत मुश्किल हो रही है क्योंकि बहुत ज्यादा वीक्स सिगनल है यह पर दिखा रहा दोस्तों तो यह में तो ना हम ब्लोग तो क्या भाई कॉल भी नहीं कर पा बहुत ही मुश्किल भरा है भाई यहाँ पर समय को बहुत मुश्किल है क्योंकि हो नहीं रहा बिल्कुल भी बड़ी नहीं रहा है तो दोस्तों मौसम कुछ इस तरह से पूरी तरह से बदल चुका है आप पूरे अपने जूर सोर में क्योंकि नहुदस बजे के बाद ऐसे होता है मौसम यहाँ पर कहीं से कहीं तक नजर भी नहीं आएगा आप अपने आसपास की चीजें भी दिखने मुश्किल हो जाएंगी दोस्तों थोड़ी देर के बाद तो हाँ पर हम जल्दी ही न यहाँ से लौट के फिर आपके लिए बहुत बढ़िया एडवेंचरस ब्लॉक अपलोड करने वाले हैं तब तक दोस्तों हमें खुद एडवेंचर में पड़े हैं यहाँ पर क्योंकि यदि नेट्वर्क से ही आता ना तो हम काफी दिन यहाँ पर रहके आपके लिए पढ़िया करके ब्लॉक शूट कर सकते थे पर हमारे पास ना सादन भी लिमेटेट है दोस्तों उतनी जादा हमारे पास रिसोर्सेज भी नहीं है खाने पीने से लेके रहने तक कि न सारी भी उसना टेमपरेरी हो रिखी है क्योंकि बहुत जादा ओप्सन नहीं है हमारे पास यहाँ पर रहने के तो इसलिए हम इसी त दरसे रहते हैं 2-4 दिन जितना भी दिन और कट सकते हैं पर हो रहे भाई आप घर कप जाए क्योंकि काफी दिन हो चुके हैं हमको यहां पर मतलब महना होने वाला है तो एक महना पूरा यहां पर रहने का मतलब ना बहुत बुरे हाल हैं दोस्तों कुछ समय के लिए ना नेटवर्क आ रहे हैं तो मैं इसको यहां पर रखके जाता हूँ क्या पता ना हो सके यह अपलोड कर दे तो यह भात है बचा हुआ हमारा चांवल इसको खाते हैं और थोड़ी देर के बाद आते हैं क्या इस्तिति होती है कि ओ अपलोड करता है या नही करता नहीं तो फिर ना च्छाता लेकर बैटते हैं और फिर आध करके एक दो ब्लॉग अपलोड करते हैं तो यहां से से हेल हमारा कैम्प है देखते हैं से सूपता है या नहीं सूपता नुए सब्सक्राइब कुछ नए हों दोस्टो हमारी मैजी बनके हो के हैं दम तयार है को अस्तानी है तो कि मैंने एक दम शुखा बना रहा है दोस्कों बढ़ियावानों तो साथ में का लाहमारा मिनी मशाला है पर मज़ा आरहा भाई प्राई करके न तो थोड़ा सा चेंज हो गया है इसका क्योंकि रोज वही डेड में ड्याला खा रहे है आज हमने का थोड़ा सा न एक स्टाइफ है लगा के खाते हैं तो बहार का मौसम दिखाता हूं कितना भेंग कर बारिश हो रुख रहे हैं पूरा भाई भाई टो पूरी आवाज आधीन, एक रिखो बढ़र के लाग कुरे पूरी बारिश हो रहे है पूरर वहाल हो रहा है थिलहल के लिए और हम है टेंट के अंदर ऑंदर य़ी बाहार न भाई शुदू करने के लिए भी सोचना पढ़ था है ऐसे बाड दो मिनिट दू म के बात जाएंगे जब थोड़ा सा मौसम हलका हो जाए हो जाएगा ना तो इसके बाद जाएंगे दोस्तों नहीं टो बॉघ्ट बवूरा हाल ये तो बन चुकी हैसे हमारी कॉफी पर मेशाही दिन कट रहा है तो बहुत मज़ा आ ये दश वही चाय कॉफी है हमारे पास पीने के लिए शूप है पर शूप मेरे को अच्छा लगता है नहीं है बहुत कम पीता हूँ अबते में एक या दो बार ज्यादा मजा नहीं आता पर पार्टनर परिशान है पार्टनर को चीजिए रोच भाई हम कमजोर भी हो चुके है हमा हमारी खराब हो चुकी है लग रहा है चाला कोई बात में चलते हैं बाई दो-तीन दिन में ब्रीया करके फिर थोड़े सी मैंटेनेंस करेंगे फिर अगले साल मिलेंगे यहां पर और उसके बाद ना फिर उस सीजन का बनाएंगे विंटर का सुनो वाला सीजन वाला ब्रीया और एक तुला यह भी है क्योंकि अमर्जेंशी के लिए ना हमने दो-धो रखे हुए भाई अगर एक ने दोखा दे दिया तो फिर दूसरा तो काम करें लेगा और केन भी बचे हैं भी हमारे पास चार पांचेक और तो अभी इसमें भी बचा है काफी कि आज का खाना तो ब आटा और निले आप आए रोटी नी बन पाती ना हमारी क्योंकि भाई हमको गैस में बना के खाने के आदद नहीं पहली बात जैसे आप लोग खाते हो ना सेहरों मैं तो हम ऐसी रोटी खा ने सकते बहुत कम हम यहाँ पर चुले की रोटी खाते है तो इसलिए हमको आदत न सकता ही हоп मैं चली तो इससे तो इसमें भिगाए सकता हा कि अगरे टीन इसा को पौक हो quello है केंज की अरी कुछ एक कम हमारे पास ना पिसी फठहाद में क्यों हीbelsोद़ाности थे फमेशेट में में से ऊचप चार पाँच बचे हुए हैं और हाई माउंटेन से आप जल्दी ही उतरने की तयारी है क्योंकि बहुत जादा परिशान हो चुके हैं हम भी काफी दिनों से यार और घर से भी फौन आ रहे हैं कभी मिल जा रहा है तो वोग भी परिशान है वो भी कहते भाई पूरा मेहना काट गया आपने अब घर आ जाओ तो इसलिए हलाकि यहां पर ना सारी भी वस्ता रहे हमने बकाईदा चार्जिंग की भी फैसलेटी रही है हमारे इदेखो भाई इदर से चार्ज भी हो रहा हमारा बैटरी बैटरी भी चार्ज हो रहा फोन भी चार्ज हो रहा और गुपरो भी चार्ज हो रहा सारी भी वस् हैं टेंट के अंदर अंदर ही बूर्यत हो जारी नौ बजे से लगा लो भाई अभी टाइम हो रहा आपका तीन बज़ के 27 मिनट सारी तीन तो आप लगा सकते हैं नौ तीन बार तीन छह सारी छह गंटा तो अभी अभी हो चुका है हमको फिर उसके बाद रात कहां से गी फिर अभी और कितना बैटना है टेंट के अंदर ही कोई पता नहीं है भाई बारिश जमा जम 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 बारिश है करें भी तो क्या दिखाएं भी तो क्या दिखाएं भाई आपको भाहर का माहौल थोड़ा शह दिखाते हैं परowe अमारा टैंट गीला हो जा रहा है बप सबसक्त मेसा पता अगर चले भी गए ना बाहर तो कुछे देखने को नी मिलेगा हम को पीघ्गो इस तो बहु कुरे काटना है कोई पता नहीं है चलो जैसे भी है दोस्तों फिलाल तो हम टेंट के अंदर सेफ है इतने इतना जरूर है कि हम सेफ जगह पे हैं बडिया जगह पे हैं और अपना बडिया करके हम ब्लॉक बना पारे हैं हाई माउंटेन में और बाकी कुछ नहीं है वही है बस दिखा किस तरह का रहता है साम को खुलता है या नहीं खुलता पांच-छे बजे के बाद क्योंकि यहां पर मौसम ने एक टैम टेबल बना रखा है अपना सुबह पांच से नौ वजे तक जो मौसम खुल रहा है और साम को ना 6 बजे करीप सरी पांच 6 बजे से आधा एक घंटे के मैक्जिमम एक घंटे के लिए भाई मत निकाल बद्बू मार रहा है यह मजे ले रहा भाई इसमें से गैस निकाल निकाल के वैसे ही परिशान है यह और परिशानी में ढालता है करे तो क्या करे गंडी गंडी बद्बू आ रहे बाई गैस की ब्यूटेन गैस की चलो मिलते ह बहुत हैं सामको किस तरह का मौसम होता है तो दोस्तोर पंचो से न पूरा भीग्या जो पंचो है भाई ये पाने छोल रहा है तो पाने ले आने के चकर में पूरा का पूरा भीग्या और खुबसुराथ सा केम्प बाकी नजारे कुछ भी नहीं है दोस्तों बसे ही हमारा हाई माउंटेन का केम्प है और केम्प के आगल बगल कुछ भी दिखने रहा है क्योंकि बादल ने इस तरह से घे रखा है पूरे बुग्यालों को तो भाई आप कुछ दिखाने के लिए भी नहीं बचा है तो तो इसलिए हम खुब्सुरत सा कैम्प हमारा और यहां पर देखो भाई पानी का न इस तरह से हमने जुगार बना रखा है तो दिन में जो बारिस होई न उससे तो कम से कम हमारे पास चार से पॉंच लेटर पानी हो जाएगा आसाने से तो इस पानी का यूजना हम बरतन अगे दूल सकता है हमारा आख की नीचे की साइट को दिखाते हैं क्या हाल हो रखा है भाई देखो भाई जाम है कहीं से थोड़ा सा नीचे तक दिखि रहा है उसके अबाद ना कहीं भी नजर नहीं आ रहा है कुछ भी और अब साम हो चुकी है तो लग बख अंधिरा ही होने वाल है दोस्तो आप थोड़ी ही देर में क्योंकि टाइम ना बहुत हो चुका है अभी थोड़ा सा मौसम रुका था तो हमने का चलो भाई बाहर के नजारे दिखाते हैं तो साथ बचके ना 14 मिनट हो रहे हैं दोस्तो तो थोड़ी देर में यहां पर रात हो जाएगी तो जैसे रात होगी तो फिर बारिस का गर्याजना फिर से शुरू हो जाएगा भाई यहां पर सबसे बड़ी दिक्कत ही है ना बारिस की कंटीनियू बारिस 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 तो इसी बारिस से हालत खराब है हमारे तो बरतनों की गिसा ही चल रहे है भाई यह भी तो जैसे बरतनों तन साफ हो जाते हैं तो फिर हम सीधे अंदर जाते हैं कप्लोगरा बजलते हैं क्योंकि मेरा ना आज जैकेट भी भाई पूरा भीग चुका है बढ़िया करें मस्त करें क्योंकि मैं छाता ने ले गया और मैंने सोचा चलो है इससे काम चलाते हैं पूरा द्धोका दे दिया दूस्तों को क्या अंदर से क्षोड़ रहा है पूरा वे करके चलो कपलों के चेंज साम के समय में बन रहा है sup क्योंकि कफी तिन होगे हमें सूप भी बहुत ज्यादा जमा और रहा है हमारे तो इसलिए ना अभी हम सूप की टयारी कर रहे हैं आज बना है हमारा mixed vegetable soup क्योंकि रोज हमारा चल दा चिकन सूप चिकन सूप तो आज चल रहा हमारा mixed vegetable soup तो थोड़ी सी हीट आजाएगी गर्मी आजाएगी शरीर में थोड़े से भीग रखे हैं तो वह भी सूख जाएंगे क्योंकि अंदर से heat मारेगा ना बढ़िया वाली mixed vegetable वाली heat मारेगा दोस्तों तो कुछ इसी तरह की लाइब चल रही है हमारी और कल का प्रोग्राम है हमारा आपको दिखाने का नामिक glacier जहां से एक्चल में राम गंगा निकलती है तो हम कल के ब्लॉग में आपको वहां दिखाने वाले हैं तो जरूर बने रहे हैं वीडियो के साथ ताकि ना आपको भाई राम गंगा नदे का उद्गम स्थल देखने को जब आप वीडियो में बने रहोगे तभी आपको मिलेगा कल की वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना क्योंकि पहले बारी ना कोई भी आपके लिए नामिक glacier की वीडियो बना के लेका आएगा बाकि जो भी आता है आपका रंदन खरक या फिर उस साइट से फुटी कुन तक जाता है बाकि उससे आगे जो है कोई गया नहीं है दोस्तों तो इसलिए जरूर बने रहे हैं हमारे वीडियो के साथ अभी हम सूप पीते हैं फिर उसके बाद आगे की discussion शुरू करते हैं दोस्तों तरस तो इस तरह से ना एक महने तक कौन-कौन रहा है बुग्यालों में व कोई रहा है प्लीस कमेंट बॉक्स में जरूर बताना क्योंके हमारे ना भाई एक महने में हवाड ठीली हो चुकी है अब ना दासन पानी सारा जितना भी है सारा लास्ट के हालत में है तो इसलिए ना अब घर के खाने की याद आ रही है तो ज़िए आप रहे हो के भी इस त मसाला मिक्स किया जा रहा है और इसमें प्याज भूना जा रहा है डाल भी भाई आज के लिए बचा है कल के लिए कुछी नी है हलाकि चाय चीनी का समान जरूर है हमारे पास चाय और चीनी बची है मैगी बची हुई है तो मैगी से कितने दिन और सरवाइब कर सकते है इस ग्याल में तो देखने वाली बात है दोस्तों क्योंकि मैगी सुबह साम सुबह दिन में और रात को तिन तिन टाइम ना मैगी खा सोच के ही भाई सोच के ही टेंसन हो रहा है कि मैं किशे कट जाए का तो देखते हैं क्या होता है क्या होता है काट सकते है या नहीं काट सकते या फिर कुक्रिया दोलगा के भागते हैं क्या होता है दोस्तो जरूर बने रहे हमारे साथ देखें लास्ट के हालत जो होती है दोस् हस्ट में तो जोस होता है ना तो जोस जोस में इंसान कहीं पर भी निकल जाता है तो भाई मेरे पास ये भी है वो भी है सब कुछ है पर जब लास्ट हालत होती है ना सारा सामान एंडिंग की तरफ होता है आपके पास जब कोई option नहीं बसता है उसी को खा के जीना है तब है न वो माईनी रखता है तो चलो देखते हैं कितना दिन और कैसे सर्भाइब कर सकते हैं हम तो आप जरूर देख लोगे बने रहे हैं दोस्तों हमारे साथ क्योंकि बहुत तेज हवा चल रहे हैं आज मौसम खुलने के चांसे सो सकते हैं जिस हिसाब से बहुत तेज-तेज हवा च तो दोस्तो हमारा भात और डाल बन के तयार हो चुका है अब है हमारी खाने की तयारी मेरा सबसे बड़ा वाला प्लेट है दोस्तो यह तो इस लिए मैं इसको बड़ा वाला प्लेट लाया हूं और इसके पास छोटा वाला थाली है तो आप हम करते हैं खाने पीना सुनुरू truth पीना तो नहीं है भाई पीते वेसे भी नहीं है और पानी पीते है खाने में थोड़ा सा हमारे पास है जब तक है तब तक खाते हैं भाई दबा के फिर उसके बाद देखा जाएगा जो भी होगा भगवानी बचाए भाई उसके बाद तो फिलाल चलो डाल भी हमारी बनिया भाई तम वास्त वाले देखो ये मज़ा आगया डाल में भी मुशे पानी आरा भाई पहले करते हैं खाना शुरू आज का और फिर उसके बाद सो जाते हैं बढ़िया करके गुड़ नाइट दोस्तो अब हो चुका है हमारा खाना पिना सब कुछ और अब तयारी है हमारी सोने की एक और हाई माउंटेंड में तो मिलते हैं कल एक और खूपसुरत और एडविंचरस ब्लॉग के साथ क्योंकि कल हम जाने वाले हैं आनर गाओ उन्हीं के आनर गलेशियर जो पड़ता है आपका नामें गलेशियर के एक दम नजजदीक में तो कल मिलेंगे हम आपको एक और अबने ब्लोक के साथ तक तक के लिए तब तक के लिए सुसते रहें मस्त रहें अपना ख्याल लखे और अपनों का भी ख्याल लखे और देख के रहे हैं नॉमाडिक टाकली ब्लॉक थेंग्यो फोर वाचिंग थेंग्यो झाल